हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आप सभी को पता है कि बिहार में इस समय टीचर्स की वैकेंसी है, पीआरटी है, टीजीटी है, ठीक है, पीजीटी है, इन सबसे रिलेटेड वैकेंसी आई हुई है। और इसमें एक कॉमन पेपर होगा, सबको पता है, जिसमें हिंदी और इंग्लिश के क्वेश्चन आएंगे। और ये केवल आपका क्वालिफाइंग पेपर होगा जिसमें तीस नंबर आपको लाने ज़रूरी होंगे। सौ नंबर में से पिचहत्तर क्वेश्चन हिंदी के होंगे और पच्चीस क्वेश्चन जो हैं वो इंग्लिश के होंगे। तो अगर आप हिंदी अच्छे से तैयार कर लेते हैं तो उसमें से तीस क्वेश्चन आसानी से ले आएंगे, क्योंकि माइनस मार्किंग है नहीं। तो उसी से संबंधित मैं यहाँ पर हिंदी की एक वीडियो लेके आई हूँ। पिछले वर्षों में जो बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं उससे रिलेटेड। वैसे चैनल पे भी हिंदी की एक प्लेलिस्ट है, आप जाके देखिएगा, बहुत सारी वीडियोस पे चैनल पे हैं, वो देख लेंगे तो आप डेफिनेटली इस पेपर को तो क्वालिफाई कर ही लेंगे। तो वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं, मूर्धन्य ध्वनियाँ कौन सी हैं। तो इसके लिए मैं आपको ट्रिक बताती हूँ और जैसे ही आप ट्रिक एक बार रट लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। आपको बिल्कुल कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं कि मूर्धन कौन से हैं, कंठस्थ कौन से हैं, क्या हैं। तो देखिए के टी एम दो, ठीक है, ये आप ट्रिक अपना लीजिए और इसके आगे क लिख लीजिए, च लिख लीजिए, का वर्ग, च वर्ग, और फिर ये टा वर्ग, ये ता वर्ग और ये पा वर्ग, पांच वर्ग होते हैं। अब का के पूरे पांच होते हैं, क ख ग अ ऐसे करके ना, च छ ज यहाँ। तो का वर्ग यानी कि ये क्या हुआ, कंठ, के फॉर कंठ। ता वर्ग यानी कि तालु, एम फॉर मूर्धन, मा वर्ग ये दांत, डी फॉर दंतस्थ, ओ फॉर ओष्ठ। तो आप समझ लीजिए ये वाले इसका ग्रुप बना लीजिए। तो मूर्धन कौन सा हुआ, टा वर्ग हुआ नहीं, और टा वर्ग वाले, तो टा वर्ग वाले ये क्या हो गया, मूर्धन इसका। अगर दंतस्थ पूछा जाता ता वर्ग होता और ओष्ठ का पा वर्ग। तो इस तरह से ये ट्रिक के टी एम दो और का और ये क्या नाम है, क च ट प, क च वो क च ट और ता पा, ये वाले इसके आगे लिख लेंगे तो आपको रट जाएगा। अब भाषा की सबसे छोटी इकाई आप सभी को पता ध्वनि होती है, और मूर्धन वो होते हैं जो हमारी जीवा जो है हमारे तालू पर टच करे और आगे की तरफ प्रेशर डाले, हवा निकाले और उससे हम अपने शब्द अक्षरों को बोल पाएँ, तो वो हमारे मूर्धन होते हैं। कौन सा वर्ण अघोष है? अघोष वो वर्ण होता है जब हम घोष, घोष का मतलब ही होता है कि जब हम कोई स्वर या वर्ण बोल रहे हैं तो हमारी आवाज़ में झंकृत हो या हमारी आवाज़ की जो स्वर तंत्रियां हों उनमें कंपन हो। तो जब कंपन होता है तो वो सघोष होती हैं और जब कंपन नहीं होता तो वो अघोष होती हैं। तो सघोष अघोष में कौन कौन से होते हैं, जो क च आपको बताया ट और त, ये वर्ग जो होते हैं इनके क और खा पहले और दूसरे, च और छा, ठीक है, टा और ठा, ता और था, ये जो होते हैं ये अघोष में आते हैं। तो इसमें जो चा होगा ये इसका उत्तर होगा।
और ये देखिए यहीं पे ये लिखा हुआ है पूरा, आप देखिए क ख च छ ट ठ त थ प फ और फिर स श स, ये तीनों श जो हैं ये भी अघोष में आते हैं और रिमेनिंग जितने हैं वो सघोष में आएंगे। अब यहाँ पे घोष पूछ रहा है, सघोष पूछ रहा है, तो सघोष में मैंने डा हो गया क्योंकि टा और ठा, टा और ठा ये दोनों तो अघोष में होंगे और फिर डा जो होगा वो काय में होगा, सघोष में होगा। जबकि ता और पा ये शुरू के हैं तो ये अघोष होंगे और ता और था ये दूसरे नंबर पे था तो ये भी अघोष होगा। महाप्राण किसे कहते हैं? तो महाप्राण और अल्प प्राण आपने पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा है तो यहाँ पर ये दिया है। देखो, जिन वर्णों और व्यंजनों के उच्चारण से मुख से अधिक सांस निकले तो वो महाप्राण कहे जाते हैं। तो इसमें यही उत्तर यहाँ पर दिया हुआ है, बहुत ज़्यादा सांस निकलती है तो वो महाप्राण कहे जाते हैं। ठीक है, तो ये इस टाइप के क्वेश्चन जो हैं आप तैयार कर लीजिएगा। अब वर्णमाला क्या कहते हैं, वर्णमाला किसे कहते हैं? बहुत कॉमन क्वेश्चन है लेकिन इम्पोर्टेंट भी क्वेश्चन है। तो वर्णों के व्यवस्थित समूह को हम वर्णमाला कहते हैं, ये तो आप सभी को पता है। व्यवस्थित तरीके से, जैसे चा लिखा है तो उसके अच्छा ही लिखा जाएगा, जा ऐसा नहीं चा यहाँ लिख दिया फिर टा लिख दिया फिर पा लिख दिया, नहीं, बिल्कुल व्यवस्था से ढंग से रखे हों तो वो वर्णमाला कहती है। अर्धस्वर किसे कहते हैं? तो अर्धस्वर जो हैं वो जैसे य र ल वा, ये परंपरागत शब्दावली में अर्धस्वर के अंतर्गत आते हैं या विशुद्ध स्वर अर्धस्वर होते हैं, जबकि वा जो है वो घोष में आता है। ठीक है, पा और फा तो आपको पता है, पा और फा जो है वो किस में आता है, घोष में आता है। तो पा फा बा भा मा, फिर इसके बाद जो वा किस में आता है, या रा ला वा, वा या वा जो आएगा वो सघोष में आएगा। तो यहाँ पर इस चीज़ को याद कर लीजिएगा, अर्धस्वर जो हैं वो इसमें या रा ला वा होंगे और इसके लिए इसका उत्तर या ए होगा। ठीक है, तो इसमें वा के लिए भी बताया कि ये घोष के अंतर्गत भी आता है। टा वर्ग, टा वर्ग अपने आप बताइए कि टा वर्ग किसके अंतर्गत आता है। तो टा वर्ग जो है ये आपको मैंने बताया था, फिर से वही के टी एम दो ऐसे या लिख लेना आप, और फिर क्या होगा क च टा। तो टा वर्ग किस में आएगा, मूर्धन में आएगा, आप सभी को पता है, तो मूर्धन वर्ण में आएगा। ऊपर क्वेश्चन भी था, मैं फिर से इसलिए बता रही हूँ कि आप जब जब इस वीडियो को देखेंगे तो रट जाएगा। जैसे ऋ टा रा शा, ये टा वर्ग की ध्वनियों का उच्चारण का स्थान मूर्धन है, तो ये सब जीव जीव वाला है, मूर्धा जीव और स्पर्श करने वाला। ता वर्ग, ता वर्ग का उच्चारण वर्ग बताइए, के टी एम दो क ट च ता है ना, तो दंत, दांत वाला आएगा, दंत से है ना, तो इससे ओष्ठ वाला जो होते हैं वो पा वर्ग होते हैं। भाषा की मूल इकाई बताइए, बिल्कुल आंख बंद करके बता देंगे आप, ध्वनि होती है भाषा की, आप जो बोल रहे हैं वो ध्वनि तो निकाल रहे हैं, बस उसको आपने बता दिया है कि ये प की ध्वनि है, ये क की ध्वनि है। ठीक है, चा वर्ग का उच्चारण क च, तो त टी क्या होगा, तालव्य, तालव्य भी तो होगा, बताया था आपको, के टी एम दो से आप देखिएगा, तालव्य निकलेगा चा वर्ग का। हलंत युक्त, हलंत युक्त व्यंजन तब लिखा जाता है जब व्यंजन में आ की मात्रा होती है, व्यंजन में आ की मात्रा नहीं होती। हलंत युक्त व्यंजन संस्कृत भाषा का हलंत युक्त व्यंजन अपने मूल रूप में नहीं होता। तो इसका बताइए हलंत युक्त में क्या होगा, आ की मात्रा उसके अंदर नहीं होती, बिना स्वर के होता है। आ स्वर है ना, तो आ क्या है, स्वर है, तो इसमें अ की मात्रा देखो नहीं होती। जैसे हम हा ले, हा छोड़िए, हमने क लिखा है, का को जब हम खोलेंगे, इस वर्ण का विच्छेद करेंगे तो ये हलंत लगाएंगे और इसमें आ जोड़ेंगे। इसका मतलब इस का के अंदर ये आ लग, ये एक हलंत वाला का है और ये अ स्वर जुड़ा हुआ है, और हम व्यंजन को बिना स्वर के नहीं बोल सकते, ये भी याद रखिएगा। तो ये स्वर इसमें लगा हुआ है जो कि हमें दिखता नहीं है। बिना स्वर के अगर हमें कोई व्यंजन लिखना है तो हलंत के साथ लिखेंगे। कोई भी, कोई भी, कोई भी आप व्यंजन, व्यंजन लिखिए तो हलंत के साथ, ये बिना स्वर का है। लेकिन जब हम ये इस तरह से लिखते हैं तो ये स्वर के साथ होता है, ठीक है। आप वर्ण विच्छेद करें किया होगा जिन्हें, उन्हें पता होगा। हिंदी में व्यंजन वर्णों की संख्या पहले ही बता चुकी हूँ कि तैंतीस होती है और ग्यारह स्वर होते हैं, याद रखिएगा। जैसे कि आप बिल्कुल भूलिएगा मत, ये पिछली बार भी बता चुकी हूँ पिछली वीडियो में। ड जो है उसका उच्चारण स्थान बताइए, ट ठ ड ढ वाला, ढ पूछ रहा है, ये ढ है, तो ये जो है ये इसका उच्चारण स्थान बताइए। तो ट का उच्चारण बताइए, क च ट के टी एम मूर्धन होगा, ठीक है, मूर्धन होगा ना, तो ऐसे करके आप इसको रट लेंगे। न, न वर्ण का उच्चारण प फ व भ म त थ द ध न, यानी कि दंतस्थ, दांत से बोला जाएगा इसे, है ना, तावर का त थ द न। तो चौदह का जो है दांत और नासिका दोनों बता रहे हैं, तो ये ता इसमें यहाँ पर ये वाला दंत वाले, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। अगला है शा, शा ध्वनि का उच्चारण जो है उसका कहाँ से होता है, तो उसका तालु से होता है, इसको याद रखिएगा, क्योंकि जो शाह वाले हैं ना इनको जोड़ा जाता है दूसरों के साथ। इनमें से कौन सी अल्प प्राण है? अल्प प्राण का मतलब क्या है? महाप्राण का मतलब वो है जिसमें ज़्यादा ध्वनि ध्वनि निकले, और अल्प प्राण कौन से होते हैं? अल्प प्राण वो होते हैं जिनमें ध्वनि कम निकले, जैसे ज च ट और ड, इनमें जो हवा होती है वो बहुत कम निकलती है। अगला क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर ये देखिए, इसमें य र ल वा निम्नलिखित में से किस वर्ग के अंतर्गत आते हैं, तो ये अंतःस्था व्यंजन है, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखिए, अंतःस्थ व्यंजन है ये, और ये य र ल वा उसके अंतर्गत आएंगे, इस चीज़ को यहाँ पर याद कर लीजिएगा। अगला है निम्न में से अशुद्ध आक्षरिक खंड, अभी आगे देखिए आक्षरिक खंड यानी कि श जो है वो किससे मिलकर बना है, त्र किससे मिलकर बना है, ज्ञ किससे मिलकर बना है और श्र। तो ये देखिए ये सही है, बी भी सही है और ए भी सही है। तो ये भी सही है, ये इससे मिलकर बना है, ये संयुक्त व्यंजन संयुक्त व्यंजन है, जबकि ज्ञ जो है वो इससे बनकर नहीं बना है, ठीक है। तो ज्ञ किससे बना है हम अभी आपको बताते हैं। देखिए ज्ञा में क्या होता है, ज्ञा को बोलते हैं ज्या, ज्ञा को क्या बोलते हैं, ज्या बोलते हैं, जा प्लस या, ठीक है, याद रखिएगा। तो इसलिए ये जो है यहाँ पे ग नहीं आएगा, ये गलत है, तो इसलिए यहाँ पे ये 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 गलत है और ये इसीलिए सी यहाँ पर सही बताया। ज्ञा को वैसे ज्या बोलते हैं, ये संयुक्त व्यंजन है, याद रखिएगा चारों ये जो है यहाँ पे फिर से बता रही ये चारों। निम्नलिखित में से ऊष्म व्यंजन बताइए, तो जिनमें से ऊष्मा निकले बताइए किसमें निकलेगी। श श स ह में आप बोलेंगे, श बोल के देखिए तो आपको अपने आप ही समझ में आएगा कि मुंह से ऊष्मा निकलती है। निम्न में से अंतःस्थ व्यंजन कौन सा है, तो य र ल व बताया था, तो व जो होगा वो अंतःस्थ व्यंजन होगा, है ना। इस तरह से आप अगर याद कर लेंगे, और वीडियो आप चैनल पर देखिएगा सारे व्यंजन की बिल्कुल आपको यहाँ पर रट जाएगी, वहाँ पे पूरा डिटेल में दिया है। अर्ध विव्रत स्वर कौन है, अर्ध विव्रत स्वर पूरा यहाँ पे मुख को पूरा मुख खोल के बोलना, अर्ध मुख खोल के बोलना, ये सब है। तो ये पे देखिए मुख द्वार कितना आपका खुल रहा है उसके आधार आधार पर चार प्रकार के स्वर या व्यंजन जो भी है वो स्वर होते हैं। तो विव्रत स्वरों का उच्चारण मुख द्वार पूरा खुलता है, जैसे आ, आ को आप बोल के देखिए मुख द्वार आपका पूरा खुलेगा। अर्ध विव्रत में आपका पूरा मुख नहीं खुलता, जैसे अ ए अ औ। अर्ध संव्रत में, संव्रत में क्या होता है कि इस उच्चारण में मुखद्वार आधा बंद रहता है, जैसे ए ओ, ठीक है। सम संव्रत में क्या होता है मुखद्वार लगभग ही बंद रहता है, जैसे ई ई उ उ बोलिए तो मुखद्वार आपका नहीं खुलता है। तो यहाँ पे अर्ध विवरंत कौन सा हो गया, अर्ध विवरंत के अंदर आ ए अ ओ हो गया, तो इसके अंतर्गत आपको जो है ये वाला जो है बी जो है उत्तर यहाँ पर सही होगा। अगला है जिसका उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगने से होता है तो वो दंतस्थ है, दांत से जैसी लगेगा तो दंतस्थ हो गया। प्लुत, प्लुत स्वर क्या होते हैं, तो प्लुत स्वर ओम जो होता है, है ना, तीन प्रकार के स्वर होते हैं। आप वीडियो में देख के, पिछली वीडियो में देख के आइएगा कि उसमें एक प्लुत भी होते हैं, ठीक है। तो प्लुत, प्लुत जो होता है वो ओम आता है, ठीक है, ओम। और ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर, प्लुत स्वर, हाँ यहाँ पर मैंने आपको पूरा बता दिया। तो ये तीनों होते हैं, इनके बारे में पूरा आप वीडियो में देखिएगा, चैनल पर हैं वीडियो। महाप्राण व्यंजन कौन से हैं, तो महाप्राण व्यंजन आपको पता है जिनसे क्या होता है कि जिनके बोलने से ज़्यादा जो हवा निकलती है मुख से, तो हर वर्ग का दूसरा और चौथा व्यंजन जो है वो महाप्राण है और जिसके उच्चारण से अधिक हवा निकलती है। तो यहाँ पर देखिए दूसरा और चौथा, दूसरा और चौथा इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें बी होगा, का के बाद खा आता है, चा के बाद छा आता है, टा के बाद था आता, तो ये वाला जो होगा ये महाप्राण होंगे। तो इसके बाद आज का आखिरी क्वेश्चन है, दंतोष्ठ वाले कौन से होते हैं जो दांत से बोले जाते हैं, और दांत से कौन दंतोष्ठ ध्वनियाँ जिसमें निकलती हैं, तो के टी एम दो, के टी एम दो।
तो देखिए के टी एम दो है ना, डी फॉर दंतोस्त और ता और पा, तो ता वर्ग वाले दंतोस्त होंगे, पा वर्ग वाले तो जो होंगे वो क्या नाम है, पा वर्ग वाले जो होंगे वो ओस्त से बोले जाएंगे। तो इसमें जो इन्होंने पा फा बा भा ये वाला दिया है, ये दंतोष्ट नहीं होंगे, ठीक है, यानी कि ता था द ध ना, तो ये वाले, ये जो है आंसर ये यहाँ पर गलत है, ये मुझे कंफ्यूजिंग लग रहा है। अगर आपको सही लग रहा है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।